मोदी विक्सीद भारत के लिए विक्सीद जम्मु कश्मिर के निर्मान की गारंटी दे रहा है इन परिवार चलीद पार्टियों ने परिवार के द्वारा ही चलने वाली पार्टियों ने जम्मु कश्मीर का जितना नुक्षान किया वो तना नुक्षान किसी ने नहीं किया है सत्ता के लिए इन्होंने जम्मु कश्मीर में किन सो सत्तर की ऐसी दिवार बना दी थी कि जम्मु कश्मीर के लोग बाहर नहीं चौंक सकते थे और बहारवाला जमू कश्मीर की तरब नहीं जौन सकता था मैं चुनावती देता हूँ हिंदुस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी हिम्मत करके आ जाए विजेश करके मैं कॉंग्रेस को चुनावती देता हूँ वो गोसना करें वो 370 को वापिस लाएंगे ये देश उनका मुँ तक देखने को तयार नहीं होगा भाई और बैनो मोदी विक्सीद भारत के लिए विक्सीद जम्मू कश्मीर के निर्माण की गारंटी दे रहा है लेकिन कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी और बागी सारे दल जम्मू कश्मीर को फिर उन पुराने दिनों की तरफ ले जाना चाहते है इन परिवार चलीद पार्टियों ने परिवार के द्वारा ही चलने वाली पार्टियों ने जम्मू कश्मीर का जितना नुक्सान किया उतना नुक्सान किसी ने नहीं किया है यहां तो political party या मतलब of the family, by the family, for the family सत्ता के लिए इन्हों ने जम्मु कश्मीर में तिन सो सत्तर की ऐसी दिवार बना दी थी कि जम्मु कश्मीर के लोग बहार नहीं जौँख सकते थे और बहार वाला जम्मु कश्मीर की तरब नहीं जौँख सकता था और ऐसा भ्रम बना के रखा था कब अज उनकी जिन्गी ये 370 है तब ही बचेगी ऐसा जूट चलाया ऐसा जूट चलाया आपके आशिरवाद से मोदी ने 370 की दिवार गिरा दी दिवार गिरा दी तना नहीं उस मलवे को भी जमीन में गाड़ दिया है मैंने मैं चुनावती देता हूँ हिंदुस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी हिम्मत करके आजाए विजेश करके मैं कॉंग्रेस को चुनावती देता हूँ वो गोसना करें वो 370 को वापिस लाएंगे ये बेश उनका मुँ तक देखने को तयार नहीं होगा ये कैसे कैसे भ्रह्म फ्यलाते हैं कैसे कैसे लोगों को डरा के रखते हैं ये कहते थे 370 हटी तो आग लग जाएगी जम्मू कश्मीर हमें छोड़ के चला जाएगा लेकिन जम्मू कश्मीर के नवजवानों ने इनको आइना दिखा दिया अब देखिए जब यहाँ उनकी नहीं चली जम्मू कश्मीर के लोग उनकी असलियत को जान गए अब जम्मू कश्मीर में उनके जूठे वादे ब्रह्म की माया जाल नहीं चल पा रही है तो यह लोग अब जम्मू कश्मीर के बाहर देश के लोगों के बीट ब्रह्म फेलाने का खेल खेल रहे हैं यह कहते हैं कि तीन सो सत्तर के हटने से देश को कोई लाब नहीं हुआ जिस राज्य में जाते हैं वहाँ भी बोलते हैं तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तुमारे राज्य को क्या लाब हुआ तिन सो सत्तर के हटने से क्या लाब हुआ है वो जम्मू कश्मीर की मेरी बेहन बेटियों को पूछो जो अपने हकों के लिए तरस रही थी ये उनका भाई ये उनका बेटा उन्हाने उसके हक वापिस दिये है जरा कॉंग्रेस के लोगो जरा देश भरके दलीत नेताओं से मैं कहना चाहता हूँ यहां के हमारे दलीत भाई बेहन हमारे वालमी की भाई बेहन देश आजाद हुए तब से परेशानी जेल रहे थे जरा करके उन्हालमी की भाई बेहनों से पूछो गड़ा अबराममर से पूछो कोली से पूछो और पहाड़ी परिवार हो मचैल माता की भूमी में रहने वाले मेरे पड्री साती हो अब हर किसी को सम्विधान में मिले अधिकार मिलने लगे है अबराम से अधिकार मिलने लगे है